नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों, विक्की खान कल चयन बोर्ड पहुँचे थे और उन्होंने धरना प्रदर्शन किया। जैसा कि कल भी मैंने आपको बताया था कि इनका प्लान भी था और उसमें कई सारे मुद्दों पर चर्चा करनी थी। नई वैकेंसी के नोटिफिकेशन के साथ साथ जीव विज्ञान की स्थिति को स्पष्ट करना था। तेरह, दो हज़ार तेरह में, दो हज़ार ग्यारह में जीव विज्ञान के बारे में बात करनी थी। शारीरिक शिक्षा का भी मैटर था। तो दोस्तों, कल जो है धरना प्रदर्शन हुआ और इसी से संबंधित जो न्यूज़ है वह मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। देखिए, यहाँ पे लिखा है, नई शिक्षक भर्ती के लिए घेरा चयन बोर्ड। चयन बोर्ड का घेराव किया गया है। छात्रों ने चयन बोर्ड अध्यक्ष को संबोधित पत्र उप सचिव नवल किशोर को सौंपकर माध्यमिक विद्यालयों में खाली TGT-PGT के पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू करने की मांग की। छात्रों का कहना था कि चयन बोर्ड के पास पदों का अधियाचन आ चुका है, ऐसे में भर्ती में देरी नहीं होनी चाहिए। मांग करने वालों में रमेश कुमार, शिव कुमार पटेल, विकी खान, शेर सिंह सहित बड़ी संख्या में प्रतियोगी छात्र शामिल रहे। इसी से संबंधित अन्य खबरें हैं। देखिए, नया विज्ञापन जो है अक्टूबर में आने की उम्मीद है। चयन बोर्ड की इसी हफ्ते बैठक है, कई फैसलों पर लग सकती है मोहर। प्रतियोगियों ने कार्यालय के सामने किया घंटों प्रदर्शन, जमकर नारेबाजी की है। और इसमें अब बताया जा रहा है कि यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, अब अक्टूबर में विज्ञापन जारी होने के आसार हैं। हालाँकि बोर्ड की बैठक इसी हफ्ते होनी है, इसमें कई फैसले हो सकते हैं। चयन बोर्ड कार्यालय के सामने सोमवार को प्रतियोगियों ने घंटों प्रदर्शन किया और परीक्षा और परिणाम पटरी पर लाने की मांग की। प्रतियोगी मोर्चा के बैनर तले विक्की खान, शेर सिंह की अगुवाई में विभिन्न मांगों को लेकर आंदोलन शुरू हुआ, जिसमें कई जिलों के छात्र शामिल हुए। तो दोस्तों, जो बैठक हो रही है इस सप्ताह, उसमें क्या-क्या डिसीजन हो सकते हैं? जीव विज्ञान परीक्षा की तारीख घोषित हो सकती है 2016 वाले विज्ञापन की। नए विज्ञापन में जीव विज्ञान को शामिल करने पर बैठक में चर्चा हो सकती है। संकेत है कि विज्ञान भाग एक, भाग दो के रूप में विज्ञापन आएगा, यानी कि विज्ञान के दो भाग किए जाएंगे, भाग एक और भाग दो, उस रूप में विज्ञापन आएगा। वहीं भौतिक विज्ञान व रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान व वनस्पति विज्ञान के पदों को बांटा जा सकता है। विज्ञान एक में दो विषय रहेंगे, भौतिक और रसायन। विज्ञान दो में दो विषय रहेंगे, जीव विज्ञान और वनस्पति विज्ञान। तो इस तरह से दो दो विषयों को जोड़कर विज्ञान एक और विज्ञान दो बनाया जा सकता है। जीव विज्ञान 2011 का रिजल्ट जल्द घोषित हो सकता है। उप सचिव ने कहा कि कला के जिन अभ्यर्थियों को समस्या आ रही है, वे लोग स्नातक व प्राविधिक कला की मार्कशीट की पीडीएफ बनाकर स्नातक के जगह पीडीएफ को सबमिट कर देंगे तो मान्य होगी। शारीरिक शिक्षा का रिवाइज्ड रिजल्ट बनकर तैयार है, 11 सितंबर तक आ सकता है। प्रतिनिधिमंडल ने कहा कि अगर रिजल्ट नहीं आया तो 11 सितंबर के बाद क्रमिक अनशन शुरू होगा।
तो ये सारी बातें हुई, इन सब बातों पर चर्चा हुई और आगे देखते हैं ग्यारह सितंबर को रिजल्ट आता है कि नहीं आता है। बाकी जो बैठक होगी उसकी जो अपडेट आएगी आपको दी जाएगी। दोस्तों अब बात कर लेते हैं UPPSC की। तो तीन जिलों का विकल्प देने की जो कल अंतिम तिथि थी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा आयोजित पीसीएस 2020 की परीक्षा की, तो उसको 10 तारीख तक बढ़ा दिया गया है। देखिए यहाँ पे लिखा है पीसीएस 2020 और सहायक वन संरक्षक एसीएफ क्षेत्रीय वन अधिकारी आरएफओ 2019 की परीक्षा के लिए आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र के लिए तीन जिलों का विकल्प देने का एक अन्य अवसर प्रदान किया गया है। इसके लिए निर्धारित अंतिम तिथि को सात से बढ़ाकर 10 सितंबर किया गया है। असिस्टेंट प्रोफ़ेसर भर्ती के विज्ञापन संख्या सैंतालीस के तहत असिस्टेंट प्रोफ़ेसर समाजशास्त्र के 243 पदों पर चयनित अभ्यर्थियों की काउंसलिंग प्रक्रिया पूरी हो चुकी है, लेकिन तकनीकी अड़चन के कारण उनको नियुक्ति पत्र जारी नहीं हो पा रहा है। इस मुद्दे पर चयनित अभ्यर्थियों ने सोमवार को उच्च शिक्षा निदेशालय में प्रदर्शन किया और नियुक्ति पत्र जारी करने की मांग की। असिस्टेंट प्रोफ़ेसर समाजशास्त्र के चयनित अभ्यर्थियों की नियुक्ति प्रदेश के विभिन्न अशासकीय महाविद्यालयों में होनी है। चयनित अभ्यर्थियों ने उच्च शिक्षा निदेशक डॉक्टर वंदना वर्मा से वार्ता भी की। निदेशक ने बताया कि तकनीकी कारणों से नियुक्ति पत्र जारी नहीं हो पा रहा है। इस बारे में शासन को पत्र लिखा गया है। अब शासन स्तर से ही कुछ होगा। निदेशक ने कहा कि वह एक बैठक के लिए लखनऊ जा रही हैं, वहां इस समस्या का निराकरण कराने का प्रयास करेंगी। तो ये छात्र जो है अपनी ज्वाइनिंग के लिए मांग कर रहे हैं, क्योंकि तकनीकी कारण क्या है उसके बारे में जानकारी नहीं दी गई है, लेकिन तकनीकी कारणों की वजह से इनको नियुक्ति पत्र नहीं मिल पा रहा है। काउंसलिंग इनकी हो चुकी है, नियुक्ति पत्र कंप्यूटराइज जारी करने हैं, वेबसाइट के थ्रू जारी किया जाएगा, लेकिन सॉफ्टवेयर में क्या प्रॉब्लम आ गई है, क्या दिक्कत आ रही है उसके बारे में नहीं बताया गया है, लेकिन वो जारी नहीं हो पा रहा है। एक और न्यूज़ है दोस्तों आप लोगों के लिए, आप ये रोज़गार से संबंधित तो नहीं है, लेकिन समाज के बारे में एक ऐसी न्यूज़ है कि थोड़ा सा आपको भी सोचने पर मजबूर कर देगी। उन्नाव का दुष्कर्म कांड आप सबके जहन में होगा। एक छात्रा के साथ है पूर्व विधायक कुलदीप सेंगर जो थे, उन्होंने रेप किया था और आज वो उम्र कैद की सज़ा काट रहे हैं। लेकिन उस समय एक महिला के साथ यह घटना घटी थी और उन्नाव ज़िले की जो टॉप ऑफिसर होते हैं, जिसमें आईपीएस और आईएएस होते हैं, जिला मजिस्ट्रेट थी अदिति सिंह, जो कि 2009 बैच की काफ़ी मशहूर आईएएस अधिकारी हैं। और उस समय नेहा सिंह थी एसपी, जो बाद में 2 फरवरी 2016 से 27 अक्टूबर 2017 तक थी ये। 27 अक्टूबर के बाद ये दूसरी आईपीएस अधिकारी हैं पुष्पांजलि, इन्होंने चार्ज ले लिया था। तो ये दो आईपीएस अधिकारी थीं जो एसपी थीं और एक ये डीएम साहिबा थीं। वो छात्रा इन सब के पास गई I FIR करवाने के लिए, लेकिन इन्होंने विधायक के प्रभाव में आकर एफआईआर नहीं लिखी है। हालांकि इसकी बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ी छात्रा को, उसके परिवार के दो तीन सदस्यों की मृत्यु हो गई इस केस को फाइनल करने के लिए। बाद में सेंगर को उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई और सीबीआई ने अब इन तीन आईएएस आईपीएस अधिकारियों को दोषी माना है। कहते हैं कि अगर महिलाएं अधिकारी बनेंगी तो महिलाओं के हक के लिए लड़ेंगी और महिलाएं समाज में महिलाएं सुरक्षित होंगी। लेकिन ये एक ऐसा उदाहरण है जहां पर टॉप लेवल पर ज़िले की अधिकारी महिला बैठी हुई हैं और एक महिला छात्रा के साथ ऐसी घटना होती है और ये महिलाएं जो काफ़ी पावरफुल है, अधिकारी हैं, ज़िले की कमान जिसके पास है, एफआईआर तक उसकी नहीं लिखती हैं। लखनऊ में अब ऑनलाइन हो जाएगा किराएदार का सत्यापन। अगर आपको अपना कैरेक्टर सर्टिफिकेट चाहिए, आपकी जॉब लग गई है कहीं पर, तो आप थाने में भटकते हैं, लेकिन अब नहीं भटकना पड़ेगा क्योंकि ये लखनऊ पुलिस की वेबसाइट है और यहाँ पर आप आवेदन करेंगे, कोई फीस नहीं है और आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट बन जाएगा। इसी तरह से अगर आपको किराएदार रखना है तो उसके बारे में जानकारी भी यहीं से मिल जाएगी। विभाग के कई विभाग हैं ऐसे जिसके संविदा कर्मी अपने आप को नियमित करने के इंतज़ार में देख रहे हैं। और ये देखिए यहाँ पे वन विभाग में 8,500 दैनिक वेतन वर्क चार्ज संविदा कर्मी विनियमितीकरण के इंतज़ार में बैठे हुए हैं, लेकिन इस तरह की अभी कोई भी इनको संविदा कर्मियों को नियमित करने की कार्रवाई नहीं की जा रही है। तो इसमें जो है और भी कई विभागों के हैं, जैसे परिवहन विभाग, पीडब्ल्यूडी, तो इस तरह के भी विभाग हैं जहां पर बहुत सारे संविदा कर्मी कर रहे हैं। अगर इन्होंने कहा है कि नियमितीकरण अगर नहीं हुआ तो आंदोलन करेंगे। साढ़े आठ हज़ार दैनिक वेतन वर्क चार्ज संविदा कर्मी तो वन विभाग के हैं। इनकी नियुक्ति 31 दिसंबर 2001 से पहले हुई थी, लेकिन इनका नियमितीकरण नहीं हुआ है। परिवहन विभाग, पीडब्ल्यूडी और वन विभाग के अन्य कर्मी भी आंदोलन में इनका साथ देना चाहते हैं।
उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के कर्मियों और चयनितों को सीबीआई का नोटिस जारी किया गया है। अचानक सीबीआई फिर से जाग गया है और पीसीएस 2015, एपीओ 2010 से चयनित कुछ अभ्यर्थियों एवं कर्मचारियों को सीबीआई नोटिस जारी कर जवाब देने की बात की गई है और काफ़ी पूछताछ की जा रही है। जैसा कि आपको मालूम है कि सीबीआई लोक सेवा आयोग की भर्तियों की जांच कर रही है और ये प्रेजेंट सरकार जो इसमें मौजूदा सरकार है, इन्होंने ही जांच बैठाई है। सरकार के तीन साल हो चुके हैं और जांच अभी तक, जांच का कुछ भी निष्कर्ष नहीं आया है। सीबीआई अचानक एक्टिव होती है, दो चार महीने तक एक्टिव रहती है, उसके बाद फिर सात आठ महीने पर सात आठ महीने इनएक्टिव हो जाती है। तो प्रेजेंट टाइम में अभी इसमें सीबीआई एक्टिव हो चुकी है। शिक्षा मित्रों व अनुदेशकों को प्रमाण पत्रों की जांच शुरू हो गई है। अनामिका प्रकरण है ये और इसके साथ साथ जितने भी शिक्षा मित्र हैं और अनुदेशक हैं उन सबके प्रमाण पत्रों की जांच शुरू हो गई है। तो प्रयागराज में उन्नीस सौ छियानवे शिक्षा मित्र व चार सौ छः सॉरी छः सौ बासठ अनुदेशक हैं और इनकी जांच शुरू हो चुकी है इसमें। इसी तरह से बाकी सभी ज़िलों में भी यह जांच होगी। तो दोस्तों ये थे आज के प्रमुख समाचार और इम्पोर्टेंट खबरें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ। धन्यवाद।